गैस सेक्टर में अगर इन्वेस्ट करने की सोच रहे हो तो gujarat gas अच्छा विकल्प हो सकता है आपके लिए, क्योंकि अभी थोड़ा सा डिस्काउंटेड है। ऑल तो अगर आप बात करोगे गैस सेक्टर में तीन चार स्टॉक हैं जो मुझे अच्छे लगते हैं। एक तो हो गया भाई आईजीएल, आईजीएल में रिटर्न आपको थोड़े से भाई इससे कम मिलेंगे, डिफेंसिव स्टॉक है आईजीएल थोड़ा सा, एक तो सरकारी कंपनी है इसलिए। एक एमजीएल मिलेगी तो एमजीएल भी सेम आईजीएल की तरह ही है, लेकिन आईजीएल मुझे एमजीएल से थोड़ी ज़्यादा पसंद है। आईजीएल को एक पे रखूँगा तो एमजीएल को दो पे। और अगर प्राइवेट सेक्टर में जाओगे तो गुजरात गैस और अडानी गैस दो प्लेयर हैं जो काफ़ी मेरे पसंदीदा हैं मतलब गैस सेक्टर में। और अडानी गैस तो अभी रिसेंटली भाग गया था, उसको नौ सौ साढ़े नौ सौ के आसपास हमने कई बार डिस्कस किया था, तो अभी उसमें बाइंग की अपॉर्चुनिटी तो बन नहीं रही, अगर आएगी तो उसमें देखेंगे। लेकिन गुजरात गैस में एक बाइंग की अपॉर्चुनिटी बन रही है और दोनों ही एग्रेसिव स्टॉक हैं, गुजरात गैस भी और अडानी गैस भी। आने वाले टाइम में मुझे ऐसा लगता है दिवाली तक गैस की डिमांड्स भी बढ़ेंगी और ये प्राइसेस तो बढ़ ही रहे हैं, तो यहाँ पर एक डिप लगाई जा सकती है। सीएमपी के आसपास में कोई दिक्कत नहीं दिखती है मुझे। नीचे एक और सपोर्ट आएगा जहाँ पर भाई मुझे नहीं लगता कि वहाँ तक जाएगा, जहाँ पर आता है टू हंड्रेड डी एम ए पाँच सौ पचास के आसपास, तो मुझे वहाँ तक जाते हुए तो नहीं दिख रहा है कि भाई जाएगा। लेकिन अगर बस scenario back of the mind लेके ज़रूर रखना है कि चला गया तो क्या होगा, तब क्या करूँगा। तो ये अगर आप लेके सोच के रखते हो तो कभी भी धोखा नहीं खाओगे, कभी भी लॉस बुक नहीं करोगे। ये चीज़ें हैं और हमेशा अपना भरोसा है तभी करना है। तो ये दो बता दिए हैं आपको लेवल, तो इन पे नज़रें गड़ा के रख सकते हो। यहाँ पे एक डिप लगाओ और अगर यहाँ से ही ऊपर भाग जाए तो वे प्रॉफिट को एंजॉय करो। मार्केट में तो कोई आपको पता है कोई भी गिरावट के संकेत है नहीं, थोड़ी मोटी छोटी मोटी प्रॉफिट बुकिंग आती रहेंगी। इसका मतलब ये नहीं है कि भाई छोटी मोटी प्रॉफिट बुकिंग में मार्केट क्रैश हो जाएगी, मार्केट बारह हज़ार तेरह हज़ार चली जाएगी। दो सौ, सौ, दो सौ, तीन सौ पॉइंट की गिरावट दो सौ पॉइंट की आ सकती है, जो प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है, लेकिन इसका मतलब नहीं मार्केट कहीं क्रैश होने वाली है। और आरएसआई देखोगे तो काफ़ी वीक हो गई थर्टी सिक्स की, यहाँ बहुत पहले सेल सिग्नल बना था तब से गिरावट चल रही है। तो देखो मेरे जो व्यू है मैंने बता दिए, बाकी आपकी मर्जी है, आपका पैसा है, फाइनेंशियल एडवाइजर पूछ सकते हो, अपना एक व्यू बना सकते हो। सुननी सबकी है, करनी अपनी है। चैनल पर नए आए तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो दोस्तों के साथ शेयर कर देना। जय हिंद दोस्तों।